मेरे को पूरी उम्मीद है कि आप लोग सबने सब्सक्राइब, लाइक और शेयर तो कर ही लिया होगा। अभी एक छोटा सा क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ कि यूएनओ का ह्यूमन राइट्स डे कब था? चलो अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ कि ह्यूमन राइट्स का डे जो था, ह्यूमन राइट्स डे यूएनओ का, वो दिसंबर टेन को था। फिर चलिए अभी सेकंड क्वेश्चन पूछ लेता हूँ, चाइल्ड राइट्स डे कब था यूएनओ का? तो आपको अगर नहीं भी पता होगा तो मैं बता देता हूँ, नवंबर टेन को। अभी मैंने दो क्वेश्चन आपको पूछ दिए, उसमें मैंने आपको बोला यूएनओ यूएनओ यूएनओ। तो यूएनओ है क्या चीज़? यूएनओ है यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन। ये सारी दुनिया की सारी कंट्रीज़ को मिलाकर ये एक ऑर्गेनाइजेशन बनती है, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन। इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। जैसे आप देखते हो ना कि पिक्चरों में आता है, खासकर सुपरमैन, बैटमैन, ही मैन, इन सब टाइप की कॉमिक्स में, यानी कि इन सब टाइप के मूवीज़ में, आयरन मैन की League of Nations, League of Nations तो यूएनओ से पहले था कि सारे सुपर पावर्स जो थे, जो सुपर पावरफुल मैन है, वो इकट्ठे होके कुछ आउट ऑफ द यूनिवर्स कोई थ्रेट आता है उससे लड़ने जाते हैं। तो वो एक तरीके से आपको लगता है कि यूएनओ की फोर्सेस हैं, सारे वर्ल्ड की फोर्सेस यूनाइट करके बनाई गई हैं, तो वैसा ही कुछ है यूएनओ। लेकिन यही है कि वो सुपर पावर, सुपर ह्यूमंस नहीं है उसमें, जैसे बैटमैन, सुपरमैन, आयरन मैन, इस तरह के सुपर ह्यूमंस नहीं है, बल्कि सारे नेशंस हैं, कंट्रीज़ हैं यूएनओ में। तो यूएनओ ने ह्यूमन राइट्स भी रखे हुए हैं और चाइल्ड राइट्स भी रखे हुए हैं। अभी हम सबसे पहले आते हैं ह्यूमन राइट्स पे। ह्यूमन राइट्स कब आते हैं पिक्चर में? जब सारे लोगों को इक्वल नहीं समझा जाता, तभी वो ह्यूमन राइट्स की ज़रूरत पड़ती है। अदरवाइज़ अगर सारे लोगों को इक्वल समझा जाए तो किसी का राइट्स को अगर नहीं छीने हम, सबको एक ही तरीके से रहने दें, तो ह्यूमन राइट्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। लेकिन दुनिया में बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन है, जैसे इंडिया में डिस्क्रिमिनेशन है वैसे दुनिया में भी डिस्क्रिमिनेशन है। लोगों को, सब लोगों को इक्वल नहीं समझा जाता है, इसी के लिए ह्यूमन राइट्स की ज़रूरत पड़ती है। तो नंबर एक पॉइंट आता है उसका, ये हर आदमी के लिए ज़रूरी है ताकि वो डिग्निटी से रह सके, मतलब आत्मसम्मान के साथ रह सके। कॉन्जीनियल राइट्स होते हैं। कॉन्जीनियल का मतलब होता है कि सब लोगों को स्वतंत्रता है कि वो खुशी से रह सके, प्लेजेंटनेस से रह सके, खुशी से रह सके, तो वो कॉन्जीनियल होता है। और किसी को डिस्क्रिमिनेट ना करा जाए किसी भी तरीके से, caste, creed, religion, language, nationality. अब डिफरेंट कंट्रीज आती हैं यूएनओ के अंडर, तो यहाँ पे नेशनैलिटी भी आती है। मतलब अगर आप कहीं बाहर मिल रहे हो आउटसाइड इंडिया, वहाँ पे एक चाइनीज़ भी है, एक पाकिस्तानी भी है, एक इंडियन भी है, एक सऊदी अरब का भी है, एक ऑस्ट्रेलियन भी है, तो वहाँ पे और एक अफ्रीका वाला भी है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि अफ्रीका वाले को निग्रो कह के अलग समझे, फिर एशियंस को वो ब्राउन या ब्लैक कह के अलग कर दें, और सिर्फ जो गोरे लोग हैं वही आपस में ठीक से बातचीत करें, तो ये सब भी डिस्क्रिमिनेशन होता है। तो सब लोगों को इक्वल समझना चाहिए नेशनैलिटी के अनुसार भी। यूएनओ मैंने जैसे आपको बता दिया, उसका फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन। वो आपको देता है right to adequate food, housing, water, hygiene, यानी कि खाने को सबको बराबर मिलना चाहिए, घर मिलना चाहिए रहने के लिए, पानी पीने का पोर्टेबल वाटर मिलना चाहिए, हाइजीन यानी कि क्लीनलीनेस से रहना चाहिए। मोदी जी ने आपको याद है कि दो तीन अभियान चलाए थे। एक तो था कि क्लीनलीनेस, जिसमें उन्होंने झाड़ू भी लगाया था, याद आ गया होगा आपको, ये कुछ टाइम पहले, करीब पाँच छः साल पहले की बात है। दूसरा उन्होंने अभियान चलाया था कि हर घर में शौचालय होना चाहिए। शौचालय यानी कि लैट्रिन यानी कि बाथरूम, लोगों को डब्बा लेके बहुत दूर नहीं जाना चाहिए खेतों में और ऐसे वैसे टॉयलेट करने के लिए, बाथरूम करने के लिए। तो हर घर में शौचालय होना चाहिए और हर घर में आ, और सब जगह क्लीनलीनेस होनी चाहिए। क्लीनलीनेस इंडेक्स में कौन सा शहर, कौन सा स्टेट इंडिया का नंबर वन है, प्लीज़ मेरे को कमेंट्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। ये इंडिया में है क्लीनलीनेस में नंबर वन, ठीक है। ये हमारा आज का आपको क्वेश्चन है।
अभी हम आते हैं यूएनओ पे, ह्यूमन राइट्स पे। Right to work and remuneration, सब लोगों को काम मिलना चाहिए और काम के बदले उनको रेम्यूनरेशन मिलनी चाहिए, यानी कि उनको उनके मेहनताना मिलना चाहिए, उनका लेबर जो भी उनको उनका मेहनताना बनता है, उनको लेबर बनता है, उनको रेम्यूनरेशन बनता है, उनका पैसा बनता है, वो पैसा उनको मिलना चाहिए। राइट टू एजुकेशन, सब लोगों को एजुकेशन मिलनी चाहिए, उनको पढ़ाई लिखाई ताकि वो ऊपर आ सके। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन मिलना चाहिए, right to freedom of expression, जो वो बोलना चाहते हैं वो फ्रीली फ्रैंकली बोल सके, उनको कुछ छुपाने की ज़रूरत ना पड़े, किसी से डर ना हो कि अगर मैं ये बोल दूंगा कि ये मेरे को वेजेस नहीं दे रहा, मेरे को मेहनताना नहीं दे रहा, सिर्फ ऐसे ही काम ले रहा है, तो ये मेरे को खा जाएगा, मारेगा, ऐसे करेगा, ये सब नहीं। Right to freedom of expression होना चाहिए। राइट टू प्राइवेसी होना चाहिए। फिर प्राइवेसी यानी कि अगर मैं मेरे को कोई डिस्टर्ब ना करे, जब मैं प्राइवेसी चाहता हूँ तब मेरे को कोई डिस्टर्ब ना करे। और राइट टू प्रॉपर्टी यानी कि अगर मैं कोई प्रॉपर्टी ख़रीदता हूँ तो मेरे पास पैसे हैं और मैं प्रॉपर्टी ख़रीद सकता हूँ, तो मैं वो प्रॉपर्टी ख़रीद के मेरे नाम पे कर सकूँ और वो मेरे आगे मेरी जनरेशन्स में पास ऑन होए, या जैसे भी मैं विल लिखूँ या जो भी लिखूँ उसके अनुसार वो पास ऑन होए। तो हर किसी को ये सब चीज़ का अधिकार मिलना चाहिए इस दुनिया में। और यहाँ पे आपका वो आया कि every year ten December is celebrated as human rights day. और फिर ये आया ह्यूमन राइट्स कमीशन के बारे में। आप एक्टिविटी में आपको दिया गया है कि आप उसकी क्या करती है वो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करिए और उसके बारे में डिस्कस करिए। अब हम आते हैं child rights. Child rights, overall development of any nation. तो जैसे मैंने आपको बताया कि हम आ गए हैं चाइल्ड राइट्स पे। और इंडिया मैंने आपको बताया कि एक डेवलपिंग कंट्री है और साथ में एक बहुत ही यंग कंट्री है। तो इंडिया में चाइल्ड जो है, बच्चे जो हैं वो बहुत ज़्यादा संख्या में है। India is considered to be a very young country और बाकी काफ़ी सारी कंट्रीज़ जो हैं वो एज में ज़्यादा होती जा रही हैं, उसमें जो जनरल जनसंख्या है वो एज में बढ़ती जा रही है। तो ये चीज़ हमने ह्यूमन रिसोर्सेज चैप्टर में पढ़े थे, आप वो चीज़ को रेफ़र कर सकते हो। तो मेरा ये कॉन्टेक्स्ट ये है ये सब बताने का आपको कि चाइल्ड राइट्स जो दिए गए हैं यूएनओ के द्वारा, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन की, उसकी इंडिया में रेलेवेंस क्या है? क्योंकि इंडिया में यंग पॉपुलेशन ज़्यादा है, इसके लिए इसकी रेलेवेंस इंडिया में भी बहुत है। आप खुद भी यंग हो, आप खुद भी चिल्ड्रन हो, तो आपको भी ये जानना चाहिए। तो हम आते हैं अब ओवरऑल डेवलपमेंट जो होती है बच्चों की, वो किस तरीके से होती है, और जिस तरीके से ओवरऑल डेवलपमेंट, अगर बच्चे डेवलप्ड होंगे तभी कंट्री डेवलप्ड क्या होएगी, और बच्चों की डेवलपमेंट ठीक नहीं है तो कंट्री की डेवलपमेंट ठीक नहीं होएगी। ये डायरेक्ट वो रिलेशनशिप है। तो overall development of children directly proportional है कि कंट्री की डेवलपमेंट अच्छी हो रही है कि नहीं। अगर बच्चों की डेवलपमेंट ठीक नहीं हुई तो कंट्री की डेवलपमेंट भी ठीक नहीं होएगी। लिख के ले लीजिए आप। तो हमारी सबसे पहली प्रायोरिटी है कि हम बच्चों का फिजिकल, मेंटल, इंटेलेक्चुअल एनर्जीज को अच्छे से डेवलप होने दें और उनको एक हेल्दी और रिस्पॉन्सिबल चिल्ड्रन बनाएं। तो ये हमारी सबसे पहली यानी कि प्राथमिक ज़रूरत है, प्राइमरी। अब यूएनओ कहता है कि उसने चाइल्ड राइट्स बना दिए। अब चाइल्ड राइट्स में उसने क्या कुछ बनाया? Number one, right to live without discrimination. कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, ना कास्ट, ना क्रीड, ना कलर, ना जेंडर। कलर मैंने आपको बताया था ना, गोरा काला, गोरा आदमी काला आदमी। तो कास्ट तो आपने पता ही है आपको, चैप्टर सिक्स आप देख लेना, बाकी सारी चीज़ें वहाँ से आ जाएंगी आपको। और कुछ एक आध नेशनैलिटी जैसी चीज़ एक आध है जो नई आएगी यहाँ पे, क्योंकि यूएनओ में सिर्फ एक कंट्री नहीं होती, सारी कंट्रीज होती है, तो नेशनैलिटी भी एक चीज़ आ जाती है। बाकी चैप्टर सिक्स को आप एक बार देख लीजिएगा, तो diversity and diver unity in diversity, तो वहाँ से आपको ये चीज़ें काफ़ी क्लियर हो जाएंगी। Right to live without discrimination, ये पहला पॉइंट है। On the base no discrimination of caste, colour, gender. Gender यानी कि सेक्स, यानी कि male female, languages, religion, nationality. फिर नंबर दो पॉइंट पर आता है right to adequate nutrition, adequate nurturing by parents. Parents को अपने बच्चों को ठीक से पाल पोस के बड़ा करना होता है, एडिक्वेट, और जो उनकी ज़रूरतें हैं उनको पूरा भी करना होता है। जब उनकी ज़रूरतें बढ़ती हैं, जैसे जैसे उनकी एज बढ़ती है वैसे वैसे उनकी ज़रूरतें बढ़ती हैं, तो उसको पूरा भी करना है। हर डिफरेंट एज ग्रुप में आपको डिफरेंट ज़रूरतें होती है। किसी टाइम पे आप सिर्फ दूध पीते हो, कभी आप दूध से बढ़कर आप थोड़ा बहुत कुछ खाने लगते हो, फिर आप और बड़े होते हो तो आपको और ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत होती है, और ज़्यादा पौष्टिक चीज़ों की ज़रूरत होती है, साथ में ही आपकी Education की ज़रूरत होती है। फिर आप और बड़े होते हो तो आपको प्रोफेशनल Education की ज़रूरत पड़ती है। फिर जब आप और बड़े होते हो तो आपको जाके प्रोफेशनल Education के बाद में आपको कमाई करनी है, आपको परिवार बसाना है, आपको ये तो आपको क्या चीज़ की ज़रूरत होती है? एम्प्लॉयमेंट की। तो आपके लिए एम्प्लॉयमेंट भी होनी चाहिए। वो एम्प्लॉयमेंट पेरेंट्स नहीं देखते हैं, लेकिन वो सोसाइटी देखती है। फिर आपके साथ कोई अन्याय हुआ तो आपके लिए Social Justice या जस्टिस होना चाहिए। तो हर एज ग्रुप के साथ अलग अलग चीज़ होती है। तो वैसे ही यहाँ पे जब तक आप पेरेंट्स के अंडर में चल रहे हो तो right to adequate nurturing by the parents होना चाहिए। पेरेंट्स को आपको उसके हिसाब से अच्छे से पाल पोस के बड़ा करना चाहिए। फिर right to education for personal development, आपकी खुद की पर्सनल डेवलपमेंट के लिए आपको Education होनी चाहिए, आपको पढ़ाई मिलनी चाहिए, बराबर की पढ़ाई मिलनी चाहिए। फिर राइट टू हेल्दी लाइफ, आपको हेल्दी लाइफ जीने के लिए सारी सुविधाएँ मिलनी चाहिए डॉक्टर की, फिर क्या कहते हैं डॉक्टर की, हॉस्पिटल की, और आपको एक्सरसाइजेस की, ऐसे वैसे जो भी हेल्दी लाइफ, योगा की, स्विमिंग पूल की, तो इस तरीके की चीज़ें। फिर आता है फिफ्थ नंबर पे right to live in one's own community and preserve culture. ज़्यादातर देखा गया है कि जब एक टाइप के लोग अपने खुद के कल्चर में रहते हैं तो वो ज़्यादा अच्छे से घुल मिल जाते हैं और ज़्यादा अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं, और जब वो ज़्यादा सुरक्षित महसूस करते हैं तो वो ज़्यादा डेवलपमेंट होता है उनका, उनका पर्सनल ग्रोथ होता है, सब चीज़ का ज़्यादा ग्रोथ होता है। तो right to right to live in one's own community and preserve culture, और साथ में उनका कल्चर जो है वो भी प्रिजर्व होता है। जैसे आप जिस कम्युनिटी के हैं, जिस जाति के हैं और जिस लैंग्वेज के हैं, जिस प्रांत के हैं, जैसे आप मान लीजिए गुजरात के हैं, गुजरात में आप जिस भी कास्ट के हैं वहाँ पर ही आप रह रहे हो और जिस एरिया के आप हो वहीं पे भी रह रहे हो, तो ये सब चीज़ जब आपके साथ में है तो आप ज़्यादा डेवलप होते हो और आप अपना कल्चर जो है, आपका संस्कृति, आपकी सभ्यता, उसको भी प्रिजर्व करते हो। छठवें पॉइंट पर आ जाते हैं, right to freedom of expression. आपको जो कहना है, जैसा कहना है कहिए, आपको पूरी स्वतंत्रता है, वो चीज़ आप एक्सप्रेस कर सके अपने आप को, अपनी फीलिंग्स दुनिया को दिखा सके।
फिर आता है सातवें नंबर पे right to protection against mental and physical harassment, exploitation, agony. यानी कि कोई आपको मेंटली परेशान कर रहा है या आपको जोर ज़बरदस्ती से फिजिकली परेशान कर रहा है तो उसके अगेंस्ट में आपको प्रोटेक्शन मिलना चाहिए। आपकी हैरेसमेंट नहीं होनी चाहिए। हैरेसमेंट, अब जैसे आप कॉलेज में जाते हो तो कॉलेज में वो रैगिंग होती है, वो भी एक तरीके से हैरेसमेंट है। या आप स्कूल में जाते हो तो जब आप नए जाते हो किसी स्कूल में तो बड़े बच्चे भी होते हैं कुछ स्कूल में, तो वो बड़े बच्चे जो हैं वो आपको अबे इधर आ, ये कर, मेरा बैग लेके आ, ये कर वो कर, इस तरह से करते हैं। तो वो चीज़ें जो है वो हैरेसमेंट करी जाती है। बाद में वो जित वैसे तो रैगिंग के बाद में जब बच्चे बाहर आते हैं रैगिंग से तो बहुत ज़्यादा घुल मिल जाते हैं अपने सीनियर से। जिसकी जितनी ज़्यादा रैगिंग होती थी वो उतना ज़्यादा घुल मिल भी जाता था अपने सीनियर्स से। तो ये एक पॉजिटिव साइड मैंने <laughs> आपको बताई है, नेगेटिव साइड की भी एक पॉजिटिव साइड थी पहले। खैर अभी वो हरासमेंट में गिना जाता है। तो right to protection against mental physical harassment, exploitation and agony. लोग एक दूसरे का शोषण करते हैं, उसको एक्सप्लॉयट करते हैं, तो वो सब चीज़ें भी वर्जित हैं इसमें। और उनको यातनाएं देते हैं, उनको एगनी देते हैं, उनको परेशान करते हैं, रुलाते हैं, उनको दुख दर्द देते हैं, तो वो सब चीज़ें जो हैं उनसे प्रोटेक्शन देता है यूएनओ भी अंडर चाइल्ड्स राइट्स। और बच्चे जो होते हैं ना वैसे वो बहुत सेंसिटिव होते हैं, वो कभी भी किसी चीज़ को अगर दिल से लगा लेते हैं तो वो ज़िंदगी भर लगा के रखते हैं, उनको बाहर निकालना भी काफ़ी मुश्किल होता है उनसे। तो इसके लिए भी यूएनओ ने ये सब चीज़ें दी हैं चाइल्ड राइट्स में। फिर एट्थ पॉइंट आता है right to social security and proper standard of living. तो आपको पता ही है कि सोशल सिक्योरिटी अगर आपको मिले तभी आप एक अच्छे से ग्रो कर सकते हो। सोशल यानी कि सारी जनता की सिक्योरिटी अच्छे से हो। सोशल सिक्योरिटी में सिर्फ आपका पुलिस, मिलिट्री ये सब नहीं आता, बल्कि आपका सोशल सिक्योरिटी में आपका हेल्थ सर्विस ऐसे सब चीज़ें भी आती हैं। तो आपकी क्लीनलीनेस सारी चीज़ें, क्योंकि ये सब भी आपके सोशल सिक्योरिटी में आती है कई जगह पे। तो और Standard ऑफ लिविंग, आप जितना अच्छा आपका Standard ऑफ लिविंग होएगा उतना आपका डेवलपमेंट ज़्यादा होएगा, उतना आपको बीमारियां भी कम लगेंगी, उतनी आपको अच्छे से ज्ञान प्राप्ति भी ज़्यादा होएगी, क्योंकि आपके पास एक्सेस है सारी चीज़ों का।
जैसे मैंने आपको बताया था कि गरीबी एक बहुत बड़ी बीमारी होती है और जब लोगों को एक्सेस मिलता है तो वो एक्सेस बहुत अच्छा रहता है। तो अभी हम चैप्टर के एंड में आ गए हैं और यहाँ पे आ रहा है child rights day celebrated every year on twenty November. बीस नवंबर को child child rights day celebrate करा जाता है। एक्टिविटी आप कर लीजिएगा। तो वंस अगेन मैं आपको बोलता हूँ कि आप हमारे को ज़रूर सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करिए। तो अभी के लिए इतना ही, बहुत जल्द मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। तब तक के लिए बाय। कमेंट्स ज़रूर लिखिएगा, हम आपके कमेंट्स देखते हैं।